दोस्तों, घर के काम हो या किचन के काम हो, एक ही तरीके से हम काम कर कर के बोर हो जाते हैं। तो अगर काम यही कुछ अलग ढंग से किए जाएँ तो हमारे काम भी आसान हो जाते हैं, साथ ही समय की भी बचत हो जाती है। तो आज लेकर आए हैं कुछ ऐसे यूजफुल टिप्स जिनको अपना के आपके समय और पैसे दोनों बचने वाले हैं। फर्स्ट टिप है यहाँ पर इस तरीके से बुक्स को लेके जब भी हम लोग कोई बुक वगैरह पढ़ते हैं और इस तरीके से जब भी हाइलाइटर से निशान वगैरह लगाते हैं तो कभी-कभी होता क्या है, ये ज़्यादा चल जाता है। तो इस तरीके से जब भी इस तरीके के इससे निशान ज़्यादा लग जाए या ज़्यादा जगह में चल जाए तो आप ले लीजिए इस तरीके से नींबू और इसका आप छोटा सा टुकड़ा भी ले सकते हैं। और जहाँ पर भी आपको निशान निकालना हो वहाँ पर आप नींबू को इस तरीके से थोड़ा सा रब करेंगे तो आप देखेंगे तुरंत ही निशान निकल के आ जाएगा। तो इस तरीके से आप हाइलाइटर के निशान को साफ कर सकते हैं। अगली टिप है यहाँ पर एक्सपायर या बची हुई दवाओं को लेके आपको करना क्या है, ले लेना इस तरीके की बची हुई बेकार दवाएँ और आपको इस तरीके से चार से पाँच टेबलेट इनकी निकाल लेनी है। तो यहाँ पर आप कैप्सूल, टेबलेट कुछ भी ले सकते हैं, ऐसा नहीं कि किसी भी नाम की आपको टेबलेट लेनी है। कोई भी बेकार दवाएँ आप इस तरीके से लेके और इसको आपको पानी में डाल देना है। टेबलेट आपको थोड़ा सा ज़्यादा मात्रा में लेना है। डालने के बाद में आप इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए, जिससे कि टेबलेट बहुत ही अच्छे से फूल जाएंगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसको मैंने थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया था, टेबलेट है अच्छे से फूल गई हैं। इसको आपको इस तरीके से घोल जैसा बना के तैयार कर लेना है। इसका आप इस्तेमाल करिए वॉश बेसिन में, क्योंकि नाली के थ्रू इसमें बहुत सारे कीड़े आने लगते हैं, तो आप इसको डालते रहेंगे तो जो कीड़े होते हैं वो समाप्त हो जाएंगे। इसी तरीके से आप इसको टॉयलेट में, बाथरूम में इस तरीके से जाली वगैरह होती है उसमें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको आप हफ्ते में एक बार डालेंगे तो बैड स्मेल भी नहीं आएंगी, साथ ही लाइन के थ्रू जो कीड़े रह जाते हैं वो भी समाप्त हो जाएंगे। अगली टिप है यहाँ पर इस तरीके से गैस बर्नर को लेके जब भी गैस बर्नर गंदे हो जाते हैं तो इसके छिद्र वगैरह बंद हो जाते हैं, जिससे कि गैस की बहुत ज़्यादा खपत होने लगती है। तो इनको साफ करना भी ज़रूरी है। तो इसको साफ करने का लेकर के आए हैं आसान सा तरीका। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, इसके ऊपर डाल देना है इस तरीके से हार्पिक। तो यहाँ पर मैंने केवल एक बर्नर पर ही डाला है, क्योंकि एक को ही हम आपको साफ करके दिखाने वाले हैं। तो डाल के आपको करना क्या है, थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ देना है। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे बर्नर आपका अपने आप ही काफ़ी अच्छे से साफ हो चुका होगा। इसके बाद में आपको पुराना ब्रश लेके और इस तरीके से बस हल्का हल्का रब कर देना है। आप देख सकते हैं जैसे हम ब्रश इस पे चलाते जा रहे हैं जो बर्नर है कितने अच्छे से साफ होता जा रहा है। तो इस तरीके से आप गंदे से गंदे गैस के बर्नर को आसानी से साफ़ कर सकते हैं। इससे जो छिद्र वगैरह बंद हो जाते हैं, वो भी आसानी से खुल जाएँगे। साथ ही जो गंदगी वगैरह लगी होगी, वो भी बहुत ही अच्छे से निकल के आ जाएगी। इस तरीके से आपको ब्रश को दोनों साइड अच्छे से चला देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बर्नर है, काफ़ी अच्छे से साफ़ हो गया है और इसका जो कलर है वो भी चेंज हो चुका है। आपको पहले दिखाया हुआ था बर्नर काफ़ी ज़्यादा काला था। तो इस तरीके से आपको साफ़ करके और पानी से इसको धुल लेना है। आप देख सकते हैं बर्नर काफ़ी अच्छे से साफ़ हो गया है। अगर आपको फिर से थोड़ा बहुत गंदा दिखे तो आप दोबारा हार्पिक डाल के इसको साफ़ कर दीजिए तो और भी अच्छे से ये चमक जाएगा। तो इस तरीके से आप बर्नर को आसानी से साफ़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसको मैंने साफ़ किया हुआ है वो काफ़ी अच्छे से उसका कलर अलग दिख रहा है और जिसको नहीं साफ़ किया वो काला दिख रहा है। अगली टिप है यहाँ पर आपको गैस को ऑन कर लेना है और इसमें आपको डाल देना है तवे पे एक चम्मच आटा। तो यहाँ पर आपको क्या ना क्या धीमी आंच पे आटे को भून लेना है। आटा आपको केवल हल्का हल्का भूनना है, इसको बहुत ज़्यादा मतलब गहरे कलर का नहीं करना है। तो इस तरीके से मैंने इसको केवल थोड़ा थोड़ा भून के तैयार कर लिया है। इसके बाद में आपको गैस को बंद कर देना है और इसमें आपको डाल देना है आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तो गैस को बंद करने के बाद ही आप मिर्च का प्रयोग करें, क्योंकि जैसे ही आप मिर्च को डालेंगे तो इसमें काफ़ी ज़्यादा मिर्च का जो तीखापन होता है वो उड़ने लगता है। तो इस तरीके से आपको गैस को बंद करके इसमें मिर्ची को मिलाना है। तो इस तरीके से मैंने दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके बाद में इसको आपको किसी अलग बर्तन में इस तरीके से निकाल लेना है। इसको हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इसके बाद में आपको इसमें डाल देना है थोड़ा सा घी और घी को आपको इस तरीके से आटे में मिक्स कर लेना है। तो इस तरीके से आपको इसको बना लेना है। इसके बाद भी आपको इसको थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से लगा के तैयार कर लेना है। लेकिन इसके पहले आपको ले लेने हैं इस तरीके से थोड़े से बाल और इसके आपको बारीक बारीक टुकड़े करके डालने हैं। बाल एकदम से बारीक होने चाहिए, बहुत ज़्यादा बड़े बड़े टुकड़े आपको बिल्कुल भी नहीं करने हैं। तो इस तरीके से मैंने इनको कट कर लिया है और इसी में हम इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर ले लिया है हमने नॉर्मल पानी और इसको आपको थोड़ा थोड़ा डाल के और लगा के तैयार कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको मैंने अच्छे से लगा लिया है। तो इस तरीके से आपको इसको बना लेना है। इसके बाद में आपको छोटी छोटी गोलियाँ बना के तैयार कर लेनी है। तो इस तरीके से आपको गोलियाँ बनाने के बाद में इसका हम इस्तेमाल करने वाले हैं चूहे भगाने में। तो जहाँ भी आपके घर में चूहे दिखाई दे रहे हो वहाँ पर आप सभी कोनों में इन गोलियों को इस तरीके से डाल दीजिए। तो जैसे ही इनको चूहे खाएँगे तो जो हमने इसमें मिर्च डाली हुई है तो इसका तीखापन जैसे ही उनको लगेगा तो चूहे तुरंत ही बाहर की ओर भाग आएँगे। साथ ही जो बाल डाले हैं वो भी गले में जाके जैसे ही उलझन करेंगे तो उसको खाते भी चूहे तुरंत ही निकल जाएँगे। अगली टिप है यहाँ पर प्लास्टिक के इस तरीके के जो बर्तन होते हैं वॉशरूम वगैरह के, टॉयलेट के, तो देख सकते हैं डिब्बे में काफ़ी ज़्यादा एक परत जैसे जमी हुई है। तो इस तरीके के डिब्बे गंदे हो जाते हैं क्योंकि खारे पानी के जो निशान होते हैं वही पड़ जाते हैं। तो इस तरीके से जब भी डिब्बे गंदे हो जाएँ तो इनको साफ करने का लेकर के आ गए हैं आसान सा तरीका। तो इसके लिए आपको करना क्या है, ले लेना है हार्पिक और इस तरीके से आपको डिब्बे के ऊपर हार्पिक को डाल देना है और इस तरीके इस पर लेके आप चलाते जाइए। आप देख सकते हैं जैसे हम इस पे स्क्रबर को हल्का हल्का चलाते जा रहे हैं तो जो भी इसके ऊपर खारे पानी की परत जैसी जमी हुई है तुरंत ही निकलती जा रही है। तो इस तरीके से आप प्लास्टिक के गंदे से गंदे बर्तनों को आसानी से साफ कर सकते हैं, कितने भी दाग धब्बे लगे होंगे। साथ ही जो परत जैसी जम जाती है सफ़ेद कलर की वो भी बहुत ही आसानी से इससे निकल आएगी। तो इसी तरीके से मैंने अंदर की ओर भी इसको हार्पिक डाल के अच्छे से साफ कर लिया है। तो इस तरीके से आपको इसको अच्छे से रगड़ लेना है। जब आप ऐसे प्लास्टिक के बर्तनों को साफ करेंगे तो ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और आपको बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं डिब्बे में काफ़ी ज़्यादा सफ़ेद कलर के निशान पड़े हुए थे, काफ़ी अच्छे से साफ हो गए हैं। और यहाँ पर मैंने वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं किया हुआ है। इसके बाद में आपको करना क्या है, डाल देना है पानी और इस तरीके से इसको आपको अच्छे से धुल के तैयार कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो डिब्बा है हमारा कितनी अच्छे से चमक गया है। पहले आपको दिखाया था इसमें काफ़ी ज़्यादा सफ़ेद कलर की परत जैसे जमी थी, वो साफ हो चुकी है। तो इस तरीके से आप प्लास्टिक के किसी भी प्रकार के गंदे से गंदे बर्तन को साफ कर सकते हैं। अगली टिप है यहाँ पर केले को लेके, जब भी हम लोग केले ले आते हैं और उसको एक से दो दिन के लिए छोड़ देते हैं तो इस तरीके से ये काले काले पड़ने लगते हैं, जो कि ख़राब देखने में भी लगते हैं और खाने में भी ख़राब लगते हैं। इस तरीके से ये ख़राब भी होने लगते हैं। तो जब भी आप केला ले आएँ तो जो ये ऊपर वाला हिस्सा होता है इस पे आपको इस तरीके से अल्मोनियम फॉइल पेपर को सेट कर देना है। तो जब आप इस तरीके से सेट कर देंगे तो इसके अंदर हवा वगैरह नहीं जाएगी, जिससे कि केला जल्दी से ख़राब नहीं होंगे। ऐसे आप भी छोटे-छोटे टिप्स को अपना के अपने काम को आसान बना सकते हैं। अगर आपको आज के टिप्स ज़रा भी यूजफुल लगे हों तो एक लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से थैंक यू.